सीरियल तोसे नैना मिले के में यहाँ पे राजीव की शादी हो रही है और जो हंसनी है वह बदल लेती है अपना बयान। जो दूसरे पार्टी की नेता है उसे कह देती है कि ये मुझे ज़बरदस्ती यहाँ राजीव के खिलाफ बोलने लाई है, मेरे पति ने मुझ पर कोई अत्याचार नहीं किया और देखिए आपके सामने मुझे मारने की कोशिश कर रही है, यह भ्रष्टाचारी है और ज़बरदस्ती की है मेरे साथ राजीव के खिलाफ जाने के लिए ताकि उसकी राजनीतिक छवि खराब हो सके। रिपोर्टर उसके पीछे लग जाते हैं। हंसनी पता नहीं क्यों अपना बयान बदल लेती है और बहुत रो रो कर सबसे कहती है कि मेरे राजीव जी ने कुछ नहीं किया, यहाँ घर में कुहू और सारे लोग इकट्ठे हैं और हंसनी आ जाती है। राजीव कहता है, मैं तुम्हारी कोई बात नहीं मानूँगा। तो रघुवेंद्र जी के साथ अंदर चला जाता है राजीव और उनसे बातें करने लगता है। वह कहते हैं कि तुम शादी मत करो कुहू से, हो जाने दो चुनाव। और यहाँ पे कुहू परेशान है कि अब क्या करें, तो हंसनी सबको डरा रही है, फेंक रही है मंडप का सारा सामान उठा उठा कर। तभी बुआ जी आ जाती हैं और उनकी माँ भी आ जाती हैं। वह माँ से गले लग जाती है जानबूझकर और पकड़ लेती है उन्हें। कहती हैं कि कोई भी इस मंडप का सामान अलग नहीं करेगा और अलग अगर अलग किया किसी ने तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, तुम इस घर में दोबारा वापस नहीं आ सकती। सारे लोग एक साथ खड़े हो जाते हैं कि हम एक साथ हैं, तुम्हें कुछ नहीं करने देंगे। यहाँ राजीव कहता है, रघुवेंद्र जी आप नहीं जानते कि हंसनी कितनी बुरी है, वह अपने बच्चे की तक सगी नहीं है। यहाँ हंसनी कहती है कि अब ये शादी हो नहीं सकती, चाहे कुछ हो जाए। कुहू चुपचाप खड़ी है और कहती है कि तुम्हारे मकसद कभी कामयाब नहीं होंगे, चाहे तुम कितने भी हाथ पैर मार लो, पहले भी तुमने यही किया था। रघुवेंद्र जी कहते हैं मैं नहीं जानता, चाहे कुछ भी हो, और बाहर निकालती है कुहू उसे तो पार्टी के लोग आ जाते हैं। हंसनी कहती है मेरा फिर से स्वागत हो रहा है, मैं नए तरीके से गृह प्रवेश कर रही हूँ, आप परेशान मत हो। वह फ़ायदा उठाती है बाहर पार्टी के लोगों के होने का और कहती है अभी हम आते हैं, और अंदर चली जाती है। कुहू कुछ नहीं कह पाती राजीव जी के कारण और कोई भी कुछ नहीं कहता। यहाँ राजीव कहता है आपने अभी देखा नहीं है वीडियो और जो होगा वो मैं चाहूँगा, मैं किसी की मर्जी के साथ कुछ नहीं कर सकता। यहाँ कुहू लेकर आ जाती है राजीव को एक तरफ और कहती है आप ये बताइए कि सारे लोगों को आपकी ज़रूरत है, दुनिया में कितना भ्रष्टाचार हो रहा है, हमारे इलाके के लोग कितने पीड़ित हैं, आप अपना किया हुआ इतना सारा काम केवल हंसनी के पीछे बर्बाद कर देंगे क्या? आपको सबकी ज़रूरत है, एक हंसनी के लिए इतनी सी बात के लिए आप सारी चीज़ें ठुकरा देंगे। शादी तो हमारी पहले हो चुकी है, आप पहले अपना काम कीजिए।